हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल के अंदर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ऐसा business idea लाई हूँ जिससे आप महीने का 50 से 60 हज़ार रुपये मुनाफा कमा सकते हैं या उससे भी ज़्यादा कमा सकते हैं। आपको सिर्फ 25 से 30 हज़ार रुपये का एक बार का इन्वेस्टमेंट करना है इसके अंदर, और उसके बाद आप महीने के 50 से 60 हज़ार या लाखों रुपए भी कमा सकते हैं। वो कैसे कमाने हैं ये तो आपके ऊपर ही डिपेंड करता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि अब आटा की चक्की का बिज़नेस कैसे करें। तो आटा की चक्की का बिज़नेस करने से पहले तो दोस्तों अपने दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि कौन सी आटा की चक्की खरीदे बिज़नेस के लिए, पत्थर वाली या बिना पत्थर वाली। तो पत्थर वाली aata chakki में क्या होता है कि पत्थर वाली aata chakki 1440 RPM की होती है और इसके अंदर सिंगल ये जो होती है वो एक सिंगल फेस पे चलती है। ये आवाज़ भी कम करती है। इसके अंदर हम पत्थर को संतुलित रखना होता है, मतलब हमें हर सप्ते में एक बार या 14 दिन से एक बार इसके पत्थर को, वो पत्थर की जो होती है दोस्तों इसकी सफाई करनी होती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर आटा जम जाता है। अगर आटा इसके ऊपर जम जाता है तो वो अच्छे से आटा नहीं पीसता, फिर उसके अंदर कंकर आता है। फिर इसके अंदर हम एक साथ कम से कम 20 किलो आटा पीस सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके अंदर हम गीली दाल या मिर्च मसाले नहीं पीस सकते, लेकिन सूखी चीज़ें इसके अंदर हम मैदा भी पीस सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों बिना पत्थर वाली आटा की चक्की। तो बिना पत्थर वाली आटा की चक्की होती है 2800 RPM की। ध्यान से सुनना दोस्तों, बिना पत्थर वाली आटा की चक्की होती है 2800 RPM की और पत्थर वाली होती है 1440 RPM की। ये पत्थर वाली चक्की से ज़्यादा आवाज़ करती है, इसकी आवाज़ पत्थर वाली चक्की से ज़्यादा होती है। और इसमें हम सिर्फ 5 kg आटा ही एक टाइम में पीस सकते हैं, जबकि पत्थर वाली हमें 20 kg आटा एक टाइम में पीस के दे सकती है। इसमें हम सूखी दालों को भी पीस सकते हैं, जैसे हम चने की दाल हुई जिसका हम बेसन पीस सकते हैं। और ये भी दोस्तों सिंगल फेस पे चलती है। अब बात करते हैं दोस्तों कि बिज़नेस के लिए कौन सी aata chakki बेस्ट है, पत्थर वाली या बिना पत्थर वाली। तो दोस्तों बिज़नेस के लिए पत्थर वाली aata chakki ही बेस्ट है। क्यों? क्योंकि ये एक टाइम में 20 किलो आटा आपको पीस के देती है, जबकि बिना पत्थर वाली aata chakki एक टाइम में 5 किलो आटा पीसती है। अगर आप बिज़नेस कर रहे हो तो ऑफकोर्स आपको वो ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए। तो दोस्तों एक केवल आप ये मत सोचो कि अपन कस्टमर लाएगा, हम इसका आटा, आप इसका खुद का भी अपना एक ब्रांड बना सकते हैं। अगर आप कोई छोटे गांव से हैं, आपके खेती है गेहूं, आपने अपने खेत में गेहूं बो रखे हैं, तो आप गेहूं को पीस के उनका खुद का अपना एक ब्रांड का नाम दे दीजिए और जिसको मार्केट में सप्लाई कर सकते हैं। आपको पता होगा दोस्तों कि मार्केट में सबसे ज़्यादा भी आटे के ब्रांड में फेमस ब्रांड कौन सा है, आशीर्वाद आटा, आपने सबने नाम सुना होगा। तो इसी तरीके से इससे आप अपना खूब पैसा कमा सकते हैं। एक तो आपका खुद का एक ब्रांड नेम हो गया, प्लस इस नाम को आप और भी ज़्यादा प्रमोशन कर सकते हैं। तो इससे हमें बहुत फ़ायदा होता है। आप गेहूं के आटे के साथ साथ मैदा भी पीस सकते हैं, मैदा मतलब बारीक पीस सकते हैं जिससे वो मैदा बन सकता है। तो मैदा या चावल का आटा, ये सब चीज़ें भी आप सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आटा की चक्की पे बिज़नेस के बारे में। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आई हो या इसके बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो आप मेरे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।